मननारा चोपरा की हुई बिग बॉस बैटरी मननारा ने किया सल्मान खान के साइक दाज वेल बिग बॉस सीजन सेवेटीट का आगास हो चुका और शो की पहली काट डस्टेट मननारा चोपरा भी घर के अंदर एंटर कर चुकी है सल्मान सभी फैंस को बताते हुए नजर आए कि इस बार बिग बॉस के अलग फेवरेट कंटेस्टेंस होंगे और सल्मान के अलग सल्मान बिग बॉस के फेवरेट कंटेस्टेंस के पीछे होंगे और बिग बॉस सल्मान के फेवरेट कंटेस्टेंस के पीछे होंगे मनारा काफी ज्यादा धमाकेदार पफ़ामन्स करती हैं जो सभी को काफी ज्यादा पसंद आता है वहीं सलमान मनारा से कहते हैं कि वो अपनी पॉस्णालिटी और चालेंग की दम पर यहां आई हैं नाकी परिनीती और प्रियंका चोपला की बेहन होने के नाते सलमान मन्नारा के साथ उनकी कांट्रिपउर्सी के बार में भी बात शीट करते हैं उनके डिरेक्टर ने उनने काफी दिनों बाद मिलने पर रूश्जी कर लिया था जिसरी काफी ज्यादा भाइरल हो गई इस वच सोंने काफी ज्यादा सफाही देने पड़ी सल्मान मनारा की कुल्ली भी उन्हें दिखाते हैं जिसमें उनके नकरे वाली बात होती है जिसके बाद मनारा बताती है कि उनने बिग बॉस की टीम से ये रिक्वेस्ट की थी उन्हें एक मेल एक्स्टेंशन वाला एक सैलूर और गोलगप्पे वाला तो घर के अंदर चाहिए ही चाहिए मनारा सल्मान खान के साथ काफी बाद शीत करती है जिसके बाद सल्मान उन्हें गर में अच्छे से सल्मान के साथ लाल डुपइक्टा साग्पई डांस भी करते हूए नाज़र आते हुई मनारा बताती है कि यह डुपइक्टा इनका फेवरेक बन और उनके लिए काफी ज्यादा लगी होने वाला है और वो घर में आई हैं तो वो ट्रॉफी लेकर ही जाएंगी वहीं सल्मान और मनारा साथ में गोल गप्पे भी इंजॉय करते हुए नजर आते हैं इसके बाद बिग बॉस मनारा को अपने तीनों मकान के बारे में बताते है बिग बॉस मनारा को ठैरिपी रूम और अर्काइव लूम के वैसे देते रहने हुंगे और जो दिमाक वाले में रहने है мало ओघूज का और वहांपर अर्काइव रूम भी है वहीं जो को दम वाली दिल वाले मकान को चूज करती हैं बिग बिग बॉस मनारा चोपड़ा को एक बड़ी जिम्मेदारी भी देते हैं कि अब जो भी कंटेस्टेंस घर के अंदर आएंगे उन्हें मनारा की घर के बारे में सारी से इंफोर्मेशन देंगी वही सल्मान बताते ही कि मनारा घर में आते ही बिग बॉस की फेवरिक टेस्टिंग बच चुकी हो क्योंकि मनारा ने बिग बॉस से डिमाइड की ती कि वो शो में सबसे पहले कंटेस्टिंग के तौर पर एंट्री करना चाहती है ताकि वह अपना र अखके तो